ये रिष्टा क्या कहलाता है शेहजादा प्रतिक्ष पर बोले सिकंदर खरबंदा कहा जब एक्टर अपने आपको शो से बड़ा समझने लगे तो यही होता है अंजाम जी हाँ शेहसात अधामी और प्रतिक्षा होनमुखे को निकाले जाने की बास से टीवी शो ये रिष्टा क्या कहलाता है चर्चा में बना हुआ है शो की कास्ट दोनों के निकाले जाने पर अपने अपने बयान दे रही है इस भी शो के कहम किरदार निभा रहे सिकंदर खरबंदा ने इस बारे में बात करते हुए बयान दिया सिकंदर ने कहा कि जब एक्टर खुद को शो से बड़ा समझने लगे तो उसके लिए ये अंत होता है उन्होंने कहा कि नी संदे ये रिष्टा क्या कहलाता है 15 साल से ओन एयर है ये एक ब्रांड है और शो का हिस्सा बनकर आप शो नहीं बना रहे बल्कि शो आपको बना रहा है एक बार जब कोई एक्टर सोचता है कि वो शो से उपर है तो उसके लिए ये अंत होता है अगर आपको लीड एक्टर की रूप में चुना गया है तो आप ये नहीं सोच सकते कि आप सब कुछ करके बच सकते हैं सिकंदर ने कहा कि शेहजादा ने कुछ शो किये हैं लेकिन प्रतिक्षा का ये पहला शो था सबसे पहले प्रोडेक्शन आता है फिर यूनीट कंटेंट और फिर एक्टर शो सिर्फ एक्टरों की वज़ा से नहीं चलता है वहीशादा प्रतिक्षा की जगा लेने वाले रोहित पुरोहित और गर्विता सिंधवानी के बारे में बोलते वे सिकंदर ने कहा कि रोहित और गर्विता दोनों टैलेंटेड और अनुभवी हैं वे पावरफुल कलाकार हैं और मुझे अमीद है कि दर्शक उन्हें पसंद करेंगे और स्विकार करेंगे